अस्सलाम वालेकुम। तो हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं चिकन कोसा की रेसिपी, जिसके लिए हम लिए हैं ये खड़े मसाले, जिसमें है गोटा धनिया, गोटा जीरा और धनिया ही में हम दस बारह गुलकी भी डाले हैं और साथ में उसके हम सूखा मिर्चा। बस इतना ही चीज़ को अभी हम पहले रोस्ट कर लेंगे और उसके बाद इसको हम भूनेंगे, पीस लेंगे, पाउडर बना लेंगे इसका। तो इसको बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा इसको, ताकि थोड़ा ये गर्म हो जाए तो पीसने में भी इजी हो जाता है और थोड़ा भूनेंगे तो इसका स्वाद एक अच्छा आता है। तो इसके लिए और आप थोड़ा सा इसमें अगर चाहे तो नमक डाल लीजिए, नमक डाल के भूनेंगे तो बहुत अच्छा बारीक हो जाएगा। वरना कभी कभी होता है ना कि धनिया को आप पीसिए तो ठीक से महीन नहीं होता है, क्योंकि अभी हम ज़्यादा नहीं पीस रहे हैं ना, ये तो थोड़ा सा मसाला है, तो इसके लिए थोड़ा नमक ऐड कर दीजिए। और बिना नमक ऐड किए भी करेंगे तो हो जाएगा। जब इसमें एक अच्छा सा खुशबू आने लगे तो उसके बाद फिर इसको आप दूसरे बर्तन पर निकाल के ठंडा कर लीजिए और उसके बाद उसका पाउडर बना लीजिए। और ये मेरा गरम मसाला है, सौंफ है, और जिसमें दालचीनी, लौंग है, इलायची है और सौंफ है। तो इसको भी हम इसमें, ये चूल्हा भी हम बंद कर दिए है, उसके बाद इसको इसमें हम डाल करके बस इसको थोड़ा सा, क्योंकि अभी तो कढ़ाई मेरा गर्म है तो उतना ही में ये वाला अच्छा से भुना जाएगा। और उसके बाद फिर सबको मिला के हम इसका महीन पाउडर बना लेंगे। देखिए ये मेरा महीन पाउडर हो गया है। अब इसको हम फिर यूज़ करेंगे। तो चिकन कोसा के लिए प्याज थोड़ा सा लगता है, तो हम ये पाँच बड़े साइज़ का प्याज दिए हैं, जिसको हम अच्छे से अभी लाल कर लेंगे। तो ये मेरा चिकन एक के जी नहीं, ऑलमोस्ट ये सात आठ सौ ग्राम होगा, मतलब एक के जी से कम है, जिसमें हम पाँच प्याज दिए हैं बड़े साइज़ का। तो प्याज को आप थोड़ा सा, मतलब एकदम बारीक भी नहीं काटे, बहुत मोटा भी नहीं, मीडियम काटिए और उसको फिर लाल करना है। तो ये बहुत ज़्यादा लाल मत कीजिएगा, वरना फिर मतलब तरकारी बहुत ज़्यादा मतलब डार्क कलर आ जाएगा। तो इसको हम देखिए बस इतना ही लाल करेंगे, उसके बाद इसको निकाल देंगे और फिर इसका भी हम पेस्ट बनाएंगे। तो मेरा प्याज भी लाल हो गया है, इसको भी हम निकाल लिए हैं और इसमें फिर हम तेल को थोड़ा कम कर लिए। उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा खड़े मसाला डाले हैं, तो लौंग डाले हैं, वही दालचीनी, लौंग और तेज़पत्ता। उसके बाद इसको थोड़ा सा भून लेंगे एक दो मिनट, ताकि इसका जो खुशबू है वो तेल में रिलीज़ हो जाए। उसके बाद फिर इसमें हम मसाला को ऐड करेंगे। तो बस अब मेरा ये हो गया है एक दो मिनट। तो अब हम इसमें चिकन को डाल दे रहे हैं। तो इस ये वाला चिकन को हम थोड़ा सा कलर दे करके रखे हुए थे, क्योंकि इसमें थोड़ा सा कलर आता है तो अच्छा लगता है। अगर आपको पसंद हो तो डालिए, वरना मत डालिए। तो अब हम चिकन डाल के उसमें अदरक लहसुन दो चम्मच डाले हैं और जो मसाला को भून के पीसे थे वाला मसाला को डाल दिए। अब इसको हम थोड़ा अच्छा से भूनेंगे, उसके बाद फिर इसमें हम बाकी मसाला बाद में और डालेंगे।
बाकी मसाला मतलब मसाला और नहीं डलाएगा इसमें मतलब जो प्याज को लाल किए थे ना तो उसी को हम दही में पीस करके फिर डालेंगे। तो अभी स्वाद के अनुसार इसमें हम नमक डाल रहे हैं, क्योंकि नमक तो थोड़ा सा मसाला भूनने टाइम भी डाले थे, जो सूखा मसाला को रोस्ट किए थे, उसके बाद अभी चिकन में डाले हैं, बाद में फिर थोड़ा ग्रेवी लगाएँगे तो थोड़ा सा और नमक डालेंगे। तो नमक को आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। और अभी प्याज को जो हम लाल करके निकाल लिए थे, उसको अभी हम दही में मिला करके जिस जार पे हम मसाला पीसे हैं, उसी में भी इसको भी हम पीस लेंगे। और इसका एकदम महीन पेस्ट करेंगे अच्छा से प्याज का, और इसको भी हम उसमें डाल देंगे। तो chicken कोसा को आप इस तरह से अगर बनाएँगे तो बहुत अच्छा इस तो अगर आपको मेरा बनाया हुआ तरीका अगर पसंद आए तो आप भी एक बार ट्राई करें, बहुत अच्छा बनेगा। और इसमें बहुत ज़्यादा ताम झाम नहीं है, बहुत ये नहीं है। ऐसे भी चिकन बनाते हैं तो पहले प्याज लाल करते हैं, उसके बाद उसको डाल के भूनते हैं। तो इसमें पहले प्याज लाल हो गया है, अब उसके बाद इसमें डला रहा है तो इससे भी इसका बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और ये बनने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, क्योंकि इसको तो मतलब प्याज को पिसा हुआ, लाल करके पिसा हुआ तो तो भुनाएगा नहीं। और मसाला को भी रोस्ट करके भून करके पीसते हैं तो उसको भी बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है भुनने में। तो इसके लिए chicken कोसा बनाने में मतलब ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ऐसे ही जो चिकन बनाते हैं उस, उसके हिसाब से। तो तो बस आप भी ट्राई कीजिए, इसका टेस्ट बहुत लाजवाब होता है, आपको भी बहुत पसंद आएगा। और जैसे कि हम हमेशा कहते हैं कि हर चीज़ बनाने का मतलब अलग अलग जगह के हिसाब से सबका अपना अपना तरीका होता है। एक ही चीज़ बहुत तरह का बनता है, ज़रूरी नहीं है हम जिस तरीके से बना रहे हैं आप भी वैसा बनाते हो, मगर सबका अपना अपना तरीका होता है, किसका तरीका पसंद आए या फिर किसका टेस्ट में क्या फ़र्क है वो तो बनाने के बाद ही पता चलेगा। तो आप ये वाला अगर रेसिपी आपको भी पसंद आएगा तो आप भी एक बार इसे ट्राई कीजिए, अगर आपको अच्छा लगेगा तो फिर आप लोग भी बनाइए, वरना जैसा आप बनाते हैं वैसा बनाइए। तो देखिए इसमें हम जो प्याज और दही को पीसे थे उसको हम इसमें ऐड कर दिए हैं। और मिक्सर के जार में भी जो हम पानी डालेंगे थोड़ा सा और डाल के उसको भी पूरा मसाला अच्छे से इसमें हम डाल देंगे। तो इसमें बहुत ज़्यादा मसाला तो नहीं लगता है, मगर जो प्याज पिसा के डाला जाता है और दही ऐड हो जाता है तो उसी से ये मतलब अच्छा से भरपूर मसाला हो जाता है इसमें। और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो इसको आप नान, रोटी, चावल जिसके साथ भी खाइए, सब में ये बहुत अच्छा लगता है। तो आप सबको अगर मेरा रेसिपी पसंद आ रहा है तो आप प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
तो देखिए अभी मेरा चिकन कितना अच्छा लग रहा है भुना जाने के बाद। इसका मतलब कलर कितना अच्छा आया है, कितना अच्छा इसका ग्रेवी दिख रहा है और ये खाने में भी एकदम ज़बरदस्त टेस्ट का है। आप अगर बनाएँगे, खाएँगे तो आपको पता चलेगा। तो देखिए इसमें हम जो जार में मिक्सर मसाला पीसे थे उसका भी पानी डाल करके उसको भी इसमें हम डाल दिए हैं। बस इसमें अब अब इतना ही ग्रेवी रखेंगे और बस ये दो तीन मिनट और इसको हम बस पकाएँगे, उसके बाद बंद कर देंगे। इसको हम हरा मिर्च डाल दिए हैं। अब इसको हम धनिया पत्ती और कसूरी मेथी के साथ अब थोड़ा सा बस एक दो मिनट पकाएँगे और उसके बाद इसको हम बंद कर देंगे। तो आपको अगर अच्छा लग रहा है मेरा रेसिपी तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।